नमस्कार, मैं हूँ अंजू डोकानिया, काठमांडू, नेपाल से। मित्रों, आज काव्यांजलि के इस कार्यक्रम में मैं फिर से आपको एक नई रचना सुनाऊँगी, जिसका शीर्षक है, मुझे नहीं है बेटियाँ। बहुत खुशनसीब हूँ, बहुत खुशनसीब हूँ कि मुझे नहीं है बेटियाँ। न संजोती हूँ उसकी विदाई के सपने आँखों में, न मुकलावे के लिए भरती हूँ पेटियाँ। बहुत खुशनसीब हूँ कि मुझे नहीं है बेटियाँ। पर हमेशा से मैं ऐसी नहीं थी। मेरे जीवन में भी एक नन्ही प्यारी सी बेटी की कमी थी। जब उम्मीदों से थी ना, कान्हा जी से प्रार्थना करते समय उभरता था एक फूल सा कोमल चेहरा। तभी से देखती थी सपने, दुल्हन बनेगी मेरी लाडो, ब्याहने आएगा उसे राजकुमार बाँध के सहरा। जब बेटा हुआ तो थोड़ी उदास थी, बेटी की तब भी हृदय को आस थी। समय जो पंख लगाकर उड़ गया, बेटा हृदय और आत्मा से जुड़ गया। लोग बदले और दौर भी बदल गया। इस दौर में तो जैसे बेटियों का अकाल ही पड़ गया। जानते हैं क्यों? क्योंकि बेटियाँ अब नहीं सुरक्षित। हर क्षण उन पर बदनजर का पहरा है। घर हो या स्कूल, ऑफिस हो या कॉलेज, हर ओर वैशी निगाहों का डेरा है। बहुत खुशनसीब हूँ, मुझे नहीं है बेटियाँ। माँ की निगाहें देखती है रास्ता, जब तक घर नहीं लौट आती हैं बेटियाँ। अब तो हर घर में एक रावण है, कैसे बचाएँगे बेटियाँ? रावण की भी एक बेटी है, फिर भी दूसरों के घर की मर्यादा का चीरहरण करते समय ये ख्याल क्यों नहीं आता कि उसके घर भी है बेटियाँ? हाँ, बेटियाँ आशीर्वाद है, पूजा की थाली मिश्री का स्वाद है। जब वो खिलखिलाकर हंसती हैं, घर में जान डाल देती हैं बेटियाँ। पर मैं फिर भी खुश हूँ कि मुझे नहीं है बेटियाँ। फिर भी मैं एक माँ तो हूँ। जिन बेटियों की मान मर्यादा का हनन हुआ, जिन्हें समाज के रावण नोचते रहे हैं, वो सारी लड़कियाँ हैं मेरी बेटियाँ। उनके अधिकारों और सम्मान की रक्षा के लिए सदैव तत्पर रहूँगी, दूँगी साथ, करती रहूँगी नेकियाँ। मैं माँ हूँ कई बेटियों की, स्वयं एक पत्नी, माँ और बेटी हूँ। सिर्फ शब्दों से नहीं, अपने प्रयास से उनके उदास चेहरों पर भरूँगी जीवन की रंगीनियाँ। सचमुच फूल है, ये हमारी बेटियाँ, हमें सहेजनी होंगी बेटियाँ। विदाई से पूर्व उन्हें सशक्त करना होगा, ताकि कोई रावण उनका लाभ ना उठा सके। सुन ले समाज का हर रावण, सुन ले समाज का हर रावण, कोमल है, कमज़ोर नहीं है बेटियाँ। तो क्या हुआ जो मुझे नहीं है बेटियाँ? मेरे ममत्व के आंचल में अपने प्रयास से सुरक्षित रखूँगी ये बेटियाँ। हाँ मैं माँ हूँ, मुझे है कई बेटियाँ। मैं माँ हूँ, मुझे कई है बेटियाँ। तो इसी के साथ विदा लेती हूँ। आपको रचना कैसी लगी अवश्य बताएँ कमेंट बॉक्स में। और अगले दिन मैं फिर से हाजिर हो जाऊँगी एक नई रचना लेकर। तब तक के लिए सुनते रहिए काव्यांजलि। नमस्कार।